Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में बात करेंगे haryana के अंदर आई हुई नई भर्तियों के बारे में। ये भर्ती ना केवल ड्राइवर के पद के लिए है, इसके अलावा कंडक्टर और हेल्पर के पदों के लिए भी हैं। अलग-अलग जगह से, अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट से यहाँ पर वैकेंसीज आई हैं, जिसमें चंडीगढ़ की वैकेंसीज की आज जो थी वो डेट जा चुकी है। और ये जो दो जगह से वैकेंसी आई हैं, अगर यहाँ पर आप एप्लीकेबल हो और इच्छुक हो यहाँ पर फॉर्म डालने के लिए तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। पूरा नोटिस मैं आपको पढ़ के दिखाऊंगी और ये भी बताऊंगी कहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स भेजने हैं या भिजवाने हैं। सूचित किया जाता है कि इस आगार में चालक पद के लिए तीन साल पुराना हैवी लाइसेंस, ध्यान से पढ़ना, चालक मतलब ड्राइवर के लिए तीन साल पुराना heavy licence, heavy motor vehicle licence होना चाहिए। उन उम्मीदवारों को पाँच दिन की ट्रेनिंग देकर उम्मीदवारों से डग और रोड टेस्ट लिए जाएंगे। जो उम्मीदवार दोनों टेस्ट पास कर लेगा उस उम्मीदवार को अनुभव कुशलता प्रमाण पत्र, स्किल आपका सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा। इसी प्रकार परिचालक होता है कंडक्टर, उसके पद के लिए परिचालक लाइसेंस रखने वाले उम्मीदवारों को पाँच दिन की टिकट पंच कराने का प्रशिक्षण दिया जाएगा। देखिए, कंडक्टर में एक्सपीरियंस नहीं मांग रखा है, सिर्फ यहाँ पे क्या मांग रखा है, लाइसेंस होना चाहिए। और टेस्ट पास करने वाले उम्मीदवार को अनुभव, जो आपका आ, मतलब अनुभव एक्सपीरियंस प्रमाण पत्र यहाँ पर जारी किया जाएगा। उसके बाद आप अपना रजिस्ट्रेशन haryana कौशल रोजगार निगम के पोर्टल पर कर सकते हैं। सभी इच्छुक उम्मीदवार सरकार की हिदायतों के अनुसार अपने आवेदन पत्र के साथ सारे जो दस्तावेज हैं, आवेदन पत्र भी होना चाहिए, एप्लीकेशन फॉर्म भी आपका होना चाहिए, ये साइट से मिल जाएगा। इस कार्यालय में दिनांक बीस चार आवेदन पत्र अगर साइट पे भी नहीं है तो आप प्लेन पेपर पर भी आप अपना नाम पता सब कुछ यहाँ पे लिख सकते हैं। बीस चार दो हज़ार बाईस तक जमा करवाएं। चालक परिचालकों की वरिष्ठता सूची विशुद्ध रूप से पहले आओ पहले पाओ, भाई जो पहले जाएगा उसको पहले मिलेगा, ठीक है। और योग्यता की बात करें तो दसवीं pass, heavy motor vehicle licence, तीन साल का एक्सपीरियंस, कोई आपकी कलर ब्लाइंडनेस नहीं होनी चाहिए, मेडिकल फिट होना चाहिए, टेंथ स्टैंडर्ड पे हिंदी और संस्कृत एक आपका सब्जेक्ट होना चाहिए, फैमिली आईडी होनी चाहिए और आपकी एज अठारह से बयालीस साल के बीच होनी चाहिए। परिचालक कंडक्टर के लिए बात करें तो दसवीं पास, परिचालक अनुज्ञप्ति पत्र आपका होना चाहिए, हिंदी संस्कृत की आपकी मैट्रिक स्टैंडर्ड तक या उच्च शिक्षा हो तो भी कोई इशू नहीं है। अठारह से बयालीस साल एज लिमिट और आपकी फैमिली आईडी इस पते पर आपको भेज देने हैं भाई, या जाके जमा करवाने हैं सीधा, ठीक है। चंडीगढ़ की नहीं गई है भाई डेट, बीस तारीख तक है, सॉरी वो मुझसे गलती हो गई, I think वो आ, कोई और आ, होगा क्योंकि चार जगह से आई थी। ये कैथल से बात करें तो यहाँ पर भी ये सेम चीज़ है, चालक और परिचालक का वैध लाइसेंस, वैलिड लाइसेंस होना चाहिए। इसके अलावा जिन उम्मीदवारों के पास आईटीआई पास के साथ haryana राज्य परिवहन से अप्रेंटिसशिप है, मतलब आईटीआई भी की है और आपने roadways से अप्रेंटिसशिप भी की है, तो उनका पंजीकरण haryana कौशल रोजगार निगम पोर्टल पर पंजीकृत किया जाना है।
चालक के लिए चालक टेस्ट और परिचालक के लिए पाँच दिन की ट्रेनिंग होगी। यहाँ पर ड्राइवर का भाई स्किल टेस्ट होगा, ड्राइविंग टेस्ट होगा और कंडक्टर का यहाँ पर पाँच दिन की ट्रेनिंग होगी। उसके बाद आपका प्रमाण पत्र जारी कर दिया जाएगा। प्रमाण पत्र के आधार पर ही आपका रजिस्ट्रेशन होगा। इसके लिए आपको 18 अप्रैल तक यहाँ पर दस्तावेजों की प्रति सहित प्रार्थना पत्र जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो भी यहाँ पर जमा करवाना है। निर्धारित तिथि के बाद कोई भी आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। अगर एप्लीकेशन फॉर्म नहीं मिलते हैं तो आप प्लेन पेपर पे अपना नाम, अपना बायोडाटा, अपना एड्रेस वगैरह सब कुछ लिखकर अपने सारे डॉक्यूमेंट लगाकर वहाँ पे जमा करवा के आइएगा। एज लिमिट की बात करें और बाकी यहाँ पर क्वालिफिकेशंस की बात करें तो सारी चीज़ वही है, सिर्फ इसमें तीन साल पुराना भारी वाहन लाइसेंस मांग रखा है, बाकी एक्सपीरियंस इसमें मांग नहीं रखा, ना चालक का ना परिचालक का। तो आप देख सकते हैं चंडीगढ़ वाले में मांग रखा है भाई और कैथल वाले में नहीं मांग रखा। हेल्पर की भी है यहाँ पर, तो हेल्पर के लिए यहाँ पर आईटीआई संबंधित ट्रेड में और मैट्रिक होनी चाहिए, आवेदक मेडिकल फिट होना चाहिए, अठारह से बयालीस साल आपकी एज लिमिट होनी चाहिए और जो roadways से अप्रेंटिसशिप की हो केवल वही आवेदक यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। ध्यान से समझना, यहाँ पर कैथल वाले में एक चीज़ डाल दी गई है कि आपके पास roadways की अप्रेंटिसशिप ही होनी चाहिए। किसके लिए? हेल्पर के लिए, ना कि चालक परिचालक के लिए। इस पते पर आपको भेज देना है। ये दो update थी जो वैकेंसीज आई हैं roadways में, ड्राइवर की, कंडक्टर की और हेल्पर की। आई होप सो कि आपको update पसंद आई होगी और अगर आप यहाँ पे करना चाहते हो अप्लाई तो बिल्कुल करिएगा, कोई इशू नहीं है। formnotice डॉट कॉम हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसके थ्रू आप हमसे जुड़ सकते हैं। सारी update आपको मिलेगी, ऑनलाइन ऑफलाइन फॉर्म की, सारे एग्जाम डेट की, एडमिट कार्ड की, आपका जितनी भी update होती हैं वो सारी आपको यहाँ से इस वेबसाइट से बिल्कुल update कराया जाएगा। इसके तहत अगर आप वेबसाइट से जुड़ते हैं तो आप टेलीग्राम पेज पे भी, टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you so much. Video पसंद आए तो please like and share and please subscribe the channel also. Thank you so much. Thank you for watching.